नमस्कार, दिवाली की आप सबको ढेरों शुभकामनाएँ। और ये देख रहे हैं, आज मैं धनिया के प्लांट के साथ आई हूँ, जो अपने आप में एक चैलेंजिंग टास्क है धनिया को उगाना। तो इसका बहुत ही सरल सा सरल आसान मैं बिल्कुल विधि लेकर आपके पास आई हूँ कि हम सब भी आसानी से धनिया उगा सकते हैं, कम सोर्स के साथ, कम स्पेस में, कम चीज़ों के साथ। तो चलिए इसके बारे में पूरा डिटेल वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये जेके का धनिया, गोटा धनिया है। कोई भी आप ग्रोसरी शॉप से इस तरह का पैकेट ले सकते हैं, बशर्ते ध्यान रखिएगा इसका एक्सपायरी डेट पे ध्यान दीजिएगा कि जहाँ तक हो ताज़ा से ताज़ा धनिया हो, अच्छा हो, बिल्कुल एक्सपायरी नहीं हो। ये ट्वेंटी फोर में एक्सपायरी हो रहा है। और ये धनिया गोटा धनिया है, बिल्कुल पैकेट वाला है तो ज़्यादा अच्छा है। उसे ओवरनाइट आप सोक कर लेंगे, फिर पानी हटा करके इस धनिया को आप बिल्कुल अंकुरित होने के लिए ये रेडी है। लेकिन आप इसका चेक कैसे करें कि ये बिल्कुल जर्मिनेट हो सकता है, इससे प्लांट हो सकते ही नहीं या बिल्कुल खोखला है। तो इसके लिए आप इसको सेंटर से कटिंग करके देखेंगे, अगर सेंटर में कुछ वाइट पोर्शन है, अगर वाइट पोर्शन है जैसे कि अदर सीरियल्स वाले जो सीड होते हैं, ग्रेन वाले, जो दाल का ग्रेन होता है, जो सीड होता है, उसके अंदर ये वाइट पोर्शन होते हैं, इसी से वो जर्मिनेट होता है और जो न्यू प्लांट्स हैं, जो न्यू रूट्स डेवलप होते हैं, उसको ये एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो इसमें वाइट पोर्शन है, आप देख रहे हो, इसका मतलब है कि ये अंकुरित हो सकता है, ये एक प्लांट फॉर्म ले सकता है। तो ये बिल्कुल हमारा सीड रेडी है अंकुरित होने के लिए। तो ये मैं क्या की हूँ कि कोल्ड ड्रिंक का बॉटल था, आ, बड़ा सा कोल्ड ड्रिंक का बॉटल, उसमें ऊपर से मैं इस तरह से कटिंग कर दी हूँ, आप देख रहे हो। और सेंटर से भी मैं करीब पाँच छः छोटे छोटे होल्स बना दी हूँ, करीब दो इंच के डिस्टेंस पे, ठीक ये जो कटिंग पोर्शन है इसके ठीक नीचे में, ताकि पानी ड्रेन हो सके प्रॉपर। और इस तरह से आप सीड ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रिंकल करके ऊपर से हल्की सी मिट्टी से आप कवर कर देंगे। तो इसको हल्का हल्का फैला देना ज़रूरी है ताकि सारे सीड एक ही जगह इकट्ठा ना हो। इसे मतलब ज़रूरी नहीं है कि जितना भी आप सीड डाल रहे हैं कि सभी के सभी अंकुरित ही हो जाए, ऐसा नहीं है, लेकिन 90% इसमें अंकुरित होंगे, ये मेरा आपसे वादा है, क्योंकि मैं खुद ही एक्सपेरिमेंट कर चुकी हूँ, फिर मैं आपसे शेयर करी। इसके बाद हल्का हल्का प्रेस कर देंगे ताकि सब थोड़ा थोड़ा मिट्टी के अंदर छुप जाए, बैठ जाए, अपनी अपनी जगह ले ले। इसके बाद हम क्या करेंगे, हल्की हल्की मिट्टी से ऊपर से कवर कर देंगे ताकि अब बर्ड्स आते हैं हमारे गार्डन में, अलग अलग तरह के बर्ड्स आते हैं, तो वो क्या करते हैं, सीड चुन चुन के खा लेते हैं। तो इसलिए हम इसे हल्की हल्की मिट्टी से दबा करके इसके बाद ऊपर से हल्की मिट्टी से इसे कवर कर देंगे ताकि ऊपर से सीड दिखना नहीं चाहिए। और साथ ही साथ जब हम पानी डालते हैं ना, तो सीड बाहर की तरफ आ जाता है। बाहर की तरफ आएगा तो धूप लगेगी या बर्ड्स खा जाएंगे, तो बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जिससे सीड जो है बर्बाद हो जाएगा, वो अंकुरित नहीं हो पाएगा। उसे प्रॉपर मॉइस्चर चाहिए, तो इसके लिए नमी के लिए हम ऊपर से हल्का मिट्टी से कवर कर देंगे। आप कोई भी ऐसा गार्डन कंटेनर ले सकते हैं, बशर्ते आपने ड्रेनेज का खास ख्याल रखनी है कि पानी उसमें जमने नहीं चाहिए। जो पानी है मिट्टी गीला होने के बाद एक्स्ट्रा पानी नीचे ड्रेन हो जाना चाहिए। तो ये मैं बिल्कुल सस्ता और सरल उपाय में की हूँ। तो ये कोल्ड ड्रिंक का बड़ा बॉटल मैं कटिंग करके एक तरह का कंटेनर रेडी की हूँ और मिट्टी डाल करके। और जब ये ग्रो होगा ना प्लांट्स तो ये कंटेनर दिखने में काफ़ी खूबसूरत लगेंगे, क्योंकि इतने सारे धनिया ग्रुप में उगेंगे ना, बिल्कुल बंच में कि ये कवर हो जाएगा, पूरा बॉटल दिखेगा भी नहीं। और क्योंकि ये इसे शॉर्ट टाइम के लिए मैं ग्रो कर रही हूँ, ये परमानेंट प्लांट तो नहीं है, तो इसलिए मैं इसमें ग्रो कर रही हूँ। और ये चीपेस्ट जो एक विधि है ना धनिया उगाने का, ये मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। इस तरह से फिर मिट्टी से आप उसे कवर कर देंगे। मिट्टी से कवर कर देने के बाद फिर इसमें हम हल्का हल्का पानी से ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे, ताकि कहीं कहीं ज़्यादा पानी का फोर्स पड़ने पे गड्ढा हो जाएगा और सीड बाहर आ जाएगा। इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए हम हल्की मिट्टी से पूरा कवर करके इसे बिल्कुल कंप्लीट सनलाइट में रखेंगे। इसे पूरे दिन भर की सनलाइट मिलनी चाहिए। साथ ही साथ आप इसे अगर मिट्टी की मैं बात करूँ तो कोई भी गार्डन सॉइल के साथ आप काउडंग मैन्योर मिक्स कर दीजिए, गोबर की खाद, क्योंकि ये एक तरह का लीफी वेजिटेबल है तो इसके लिए काफ़ी है, बहुत अच्छे से आपका धनिया ग्रो करेगा। और इस तरह से देख रहे बिल्कुल रेडी हो गया है मेरा कंटेनर और सीड में डाल चुकी हूँ। अब इसके ऊपर मैं हल्के हल्के पानी से स्प्रिंकल करूँगी, पानी स्प्रे करूँगी इसके ऊपर, ताकि बहुत ज़्यादा पानी का फोर्स पड़ने पे सीड बाहर आ जाएगा, मिट्टी बिल्कुल बाहर आ जाएगी, बह जाएगी। तो इसलिए मैं हल्का हल्का पानी से ऊपर स्प्रिंकल कर दे रही हूँ, स्प्रे कर दे रही हूँ। और ये आपको रोज़ करना है। और ये कुएँ के ऊपर है तो इसका जो एक्स्ट्रा वाटर है वो रिटर्न हो जाएगा, नीचे से ड्रेन हो जाएगा। और हल्का हल्का पानी से स्प्रिंकल कर दूँगी मैं। दस दिन के अंदर ये इस तरह से अंकुरित हो जाएंगे। दस दिन के अंदर मतलब हल्का हल्का अंकुरित होंगे। ये जो आप देख रहे हो ये मैं प्रोसेस सेम अपनाई थी, तो ये यहाँ तक पहुँचने में मुझे कम से कम बीस दिन या एक महीना आपको लगेगा। और यहाँ पहुँचने के बाद फिर प्लांट बहुत तेज़ी से ग्रो करेगा। आपको तीन महीने आपको धनिया बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप घर में आसानी से कटिंग करके आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो हुआ सीड से जर्मिनेट करके प्लांट उगाने का, तीन चार महीने आप निश्चिंत रहोगे। इसके अलावा बाज़ार से जड़ सहित अगर आप धनिया लाते हैं ना, तो ऊपर से लीफ कटिंग करके छोटे वाले जो लीफ है वो रहने दीजिएगा, और जड़ समेत अगर आप मिट्टी में डाल देते हैं तो वो और ग्रो होकर के और भी आगे आपको धनिया देगी। वो देख रहे हैं आप सीड ऊपर, प्लांट के ऊपर सीड। तो ये बिल्कुल मेरा मतलब हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी ऐसा अपना कर देखिए या इसे आप प्रयोग करके देखिए, ज़रूर सक्सेसफुल होगा। मिलती हूँ नए कंटेंट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।